हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि लास्ट वीक जितनी भी हमारी ऐसी न्यूज़ है जो सुर्खियों में रही है उसके बारे में। तो लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा था कि india और फ्रांस के बीच में जो राफेल डील साइन हुई थी उस वक्त फ्रांस के राष्ट्रपति कौन थे? तो उसका आंसर हमारा बनता है निकोलस हॉलैंड, जो कि 2012 से 2017 तक फ्रांस के राष्ट्रपति रहे। तो अब हम चलते हैं अपनी पहली न्यूज़ पे जो बनती है olympic से रिलेटेड। तो लास्ट ईयर कोविड की सिचुएशन को चलते हुए ओलंपिक्स को पोस्टपोन कर दिया गया था, लेकिन अभी हाल ही में उसकी फाइनल डेट डिसाइड हो चुकी है कि 23 जुलाई से 8 अगस्त तक ओलंपिक्स ऑर्गेनाइज होंगे जापान की राजधानी tokyo के अंदर। वहीं अगर हम india की बात करें तो india को रिप्रेजेंट करने के लिए ओलंपिक्स के अंदर लगभग 119 खिलाड़ी जाएंगे, जिसके अंदर वो 85 इवेंट्स के अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। वहीं olympic की डेट डिसाइड होने से पहले india ने एक बहुत अच्छा डिसीजन लिया था कि india ने अपने प्लेयर्स को किसी और कंट्रीज में भेज दिया था, क्योंकि india में उस वक्त सेकंड वेव चल रही थी। हो सकता था india के जो प्लेयर्स हैं उनको tokyo के अंदर एंट्री नहीं मिलती, इसलिए इंडियन गवर्नमेंट ने जो इंटरनेशनल लेवल प्लेयर हैं उनको बाकी कंट्रीज में भेज दिया था ताकि वहां पे जाके वो अपनी रेगुलर प्रैक्टिस कर सकें और tokyo olympics खेल सकें। वहीं माइंड में क्वेश्चन आता है कि ये कौन डिसाइड करता है कि मतलब कौन इंटरनेशनल लेवल पे ओलंपिक्स खेलेगा, कॉमनवेल्थ खेलेगा या एशियन गेम्स खेलेगा। तो ये डिसाइड करती है एक कमेटी जिसका नाम है आईओए, जिसे हम कहते हैं इंडियन olympic एसोसिएशन, जिसके कि हमारे प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है नरेंद्र बत्रा। वहीं जितने भी हमारे प्लेयर्स हैं जो india को रिप्रेजेंट करेंगे ओलंपिक्स के अंदर, इंडियन पीएम नरेंद्र मोदी ने भी उनके साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू बात करी थी और उनका मोराल बूस्ट किया था और उनको मोटिवेट भी किया था। उसके साथ नरेंद्र मोदी ने india की जो जनता है उसके लिए एक अपील भी करी थी, कहा था कि चीयर्स फॉर india, यानी कि india को सपोर्ट करें। वहीं उसके बाद हम चलते हैं अपनी सेकंड न्यूज़ की तरफ, जो काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, जो बनती है सेंट्रल एशिया से। यानी कि सेंट्रल एशिया से आप समझ ही गए होंगे, यानी कि Afghanistan से। और अगर मैं Afghanistan की बात करता हूँ, यानी कि वहाँ जो चर्चित मुद्दा आजकल सबसे ज़्यादा उठ रहा है वो है taliban. तो रिसेंटली मैंने एक वीडियो कवर किया था india और taliban की दोस्ती के ऊपर। तो उस वीडियो में मैंने पूरा डिटेल में बताया था कि अमेरिका की सेना जब 20 साल बाद आज Afghanistan के अंदर से हटने जा रही है, तो उसके बाद taliban का जो शासन है वो Afghanistan के अंदर बढ़ता जा रहा है। लेकिन अभी ये हुआ कि अमेरिका ने जब अपनी सेना हटा ली तो लगभग 60% सेना अमेरिका की Afghanistan से जा चुकी है। वहीं जहां पहले 20% taliban का कब्जा था Afghanistan के अंदर, वो अब बढ़ के 70% हो गया है। वहीं इसके बाद अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन का एक स्टेटमेंट आता है जिसमें वो ये कहते हैं कि अगस्त तक हम अपनी पूरी सेना को Afghanistan के अंदर से हटा लेंगे। यानी कि ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है कि डे बाय डे taliban अपना जो कब्जा है वो Afghanistan के ऊपर बढ़ाता जा रहा है। और ये कुछ ऐसी ही चीज दिखाई दे रही है कि जैसे कि 1995 से लेकर सन 2001 तक taliban की सरकार हुआ करती थी Afghanistan के अंदर, यानी कि taliban सत्ता में हुआ करते थे। ऐसी ही कुछ सिचुएशन आने वाले टाइम में हम लोगों को देखने को मिल सकती है। वहीं अब अगर taliban की सरकार Afghanistan के अंदर पूरी तरीके से सत्ता में आ भी जाती है तो उससे होगा क्या, क्या उसकी वजह से बाकी कंट्रीज पे क्या इफेक्ट पड़ेगा।
जितने भी हमारे सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं या फिर जितने भी नेबरिंग कंट्रीज हैं Afghanistan के, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे हम बात करें चाइना है, रशिया है, ताजिकिस्तान है, किर्गिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, पाकिस्तान है, ये जितने भी सारे कंट्रीज हैं ये लोग काफी डरे हुए हैं। लेकिन इसके पीछे का रीजन क्या है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो जितने भी हमारे सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं या फिर कुछ हमारे एशियन कंट्रीज हैं, उन्होंने मिलकर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी 1996 के अंदर। ये ऑर्गेनाइजेशन बनाने के पीछे जो रीजन था वो था कि जितने भी हमारे रिलीजन बेस्ड जितनी भी हमारी हिंसा होती है या फिर जितनी हमारी कास्ट बेस्ड जितनी भी हिंसा होती है देशों के अंदर, उसको कम करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी जिसका नाम रखा गया था एससीओ, जिसे हम कहते हैं शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। वहीं उसके बाद india को इसमें जोड़ा गया था सन 2017 के अंदर। ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर चाइना, पाकिस्तान और india तीनों एक साथ हैं, क्योंकि जब चाइना जैसा इतना डेवलप्ड देश डर सकता है तो बाकी और छोटे-छोटे देश भी हैं एशिया के अंदर, क्योंकि चाइना का जो बॉर्डर है वो Afghanistan के साथ लगता है जिनजियांग प्रोविंस से। लेकिन अगर कल को अगर taliban हमला कर देता है चाइना पे, क्योंकि taliban के पास खोने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ चाइना की पॉपुलेशन वर्ल्ड के अंदर सबसे ज्यादा है, तो इसलिए चाइना इस चीज से काफी घबरा रहा है। वहीं अगर हम बात करें अपने india की, तो india ने काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया Afghanistan के अंदर, क्योंकि india का बॉर्डर नहीं लगता है Afghanistan से, लेकिन india ने शहतूत डैम बनवाया, वहां की पार्लियामेंट बनवाई, वहां पे एजुकेशन प्रोवाइड करी, वहां पे टेक्नोलॉजी दी, तो इन सब कामों में india का काफी बिलियन डॉलर्स खर्च हुआ है। वहीं india ने अपनी सेफ्टी को प्रायोरिटी रखते हुए जो कंधार के अंदर india की जो सेकेंडरी एम्बेसी थी उसको बंद कर दिया है। वहीं जो india की प्राइमरी एम्बेसी है जो Afghanistan की राजधानी काबुल के अंदर है वो परमानेंट चलती रहेगी। वहीं अब जो बाकी सेंट्रल एशिया के देश हैं वो इसलिए घबरा रहे हैं क्योंकि उनका बॉर्डर Afghanistan से लगता है। तो इसमें पहला नाम आता है पाकिस्तान का, क्योंकि पाकिस्तान का जो बॉर्डर लगता है Afghanistan से वो लगता है लगभग 2611 किलोमीटर का। तो वो इसलिए परेशान है क्योंकि अगर कल को taliban Afghanistan की जनता के ऊपर अगर हमला करता है तो वो लोग भागकर पाकिस्तान के अंदर ही आएंगे, तो वहां पर काफी ज्यादा भीड़ हो जाएगी और इस चीज को, सिचुएशन को कंट्रोल करना काफी मुश्किल होगा पाकिस्तान के लिए। वहीं जो बाकी देश हैं जैसे कि उज्बेकिस्तान है तो उसका बॉर्डर लगभग 144 किलोमीटर तक लगता है। वहीं अगर ताजिकिस्तान की बात की जाए तो ताजिकिस्तान का बॉर्डर लगभग 1344 किलोमीटर का लगता है Afghanistan से। तो ये था हमारी न्यूज का डिटेल एनालिसिस। और आज का हमारा क्वेश्चन बनता है कि वर्ल्ड के अंदर पहली बार olympic कब ऑर्गेनाइज कराए गए थे। तो अभी तक के लिए वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और टॉपिक के साथ। Good bye.